आज में आप लोगे साथ एक जबर्दस किसम लिए टिप शेयर करने जारी हूँ टिप यह है कि आप जिंजर डाडली को लॉंग टाइम के लिए विदॉट फ्रिज के सेफ कैसे कर सकते हैं बजार से जब बनावा पिसावा लेकर आते हैं जार में बॉटल में तो उसकी स्मेल कुछ डिफरेंट किसम की होती है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती तो घर में फ्रेश बनाए लेकिन रोज टाइम नहीं होता कि फॉरण बनाए फिर करें लेकिन कभी यह होता है कि आप इसको बनाके रख ले ताकि आपकी जान चूटे डेली अब बनावगा तो इजी लिए आप निकाला और डाल लिया तो इसको लॉंग टाइम हम सेव कैसे कर सकते हैं यह मैंने देखे बनाके रख लिया है जिंजर गार्लिक का अच्छे से कर लिया और इसके मेक शोर करे किसमें गार्लिक और जिंजर खराब ना इसमें कोई जाए और खास दोर पर जो गार्लिक के ग्रीन वाले आगे निकली होती है चोटी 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 ब्रांचिज चोटी टैनिये निकली होती है उसको काटे उसको नहीं अंदर जाने ग्रीन हो जाएगा तो थोड़ा सा कलर तोड़ा सा जीब सा लगेगा लेकिन वो कोई हामफुल नहीं है डाल सकते तो डाले लेकिन ये के जड़ा सा कलर में फार्क आजाता है अच्छा इसमें इसमें देखें ये मैंने डाल दिया इसमें और इसको थोड़ा सा मैं ग्रेंट करूंगी करेंगे तो आप इसको जल्दी खराब हो जाएगा अब इसमें क्या करेंगे और क्रीबन एक तप इसमें और डालेंगे फिर इसको ग्रेंट करेंगे इसमें जितने भी पार्ट इसके हैं चोटे चोटे पार्ट सभी जो नहीं अंदर मिक्स हो सके उसको भी मिक्स करें फिर एक दफा चलाएं इसको चेक करते हैं यह देखें कितनी अच्छी सी पेस्ट बन गई है जबर्दस किसम की तो चलें इसको डालते हैं जार में अच्छा यह मेरे पास बॉटल है इसमें लगा के लिक के रख सकते हैं और इसको अच्छे से वाश करें वाश करने के बाद इसको बहुत अच्छे से लगा करने के बाद फिर डालना फिर भी टिशू से अद्दर से इच्छे से ड्राइब करने अगर थोड़ा से गीला होगा तो आपका जिंजर गारलिक खराब होने के चांसे थैंट चलें इसमें इसको डालते हैं इसको मैंने जार में डाल दिया है और आप इसको लॉंग ट की तरह रगे फ्रेश ही लगेगा जैसे फ्रेश होत बनाते हैं आप जैसे भी बनाया तो आपको लगेगा क्या भी बनाया है तो धेर सारा ख्याल रखेगा जबर्दस रेसेपी के साथ फिर हाज़र होंगी टेक क्यार बबाई